आज हम यूनिट नंबर फोर में देखने जा रहे हैं कि मैथमेटिक्स और लिटरिचर को मिला के हम क्लास में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं जिससे नाज बच्चों की लिटरिसी स्किल डिवेलप हों बलके मैथमेटिक्स की कॉंसेट भी डिवेलप हो जाएं तो हम दुबारा देखेंगे चिल्डरिण लिटरिचर को मैथमेटिक्स की इंस्ट्रक्शन में हम कैसे इस्तेमाल करेंगे जिससेकर आप जानते हैं यह गरुवेलपन टेकनोलोजी का भी इन तो再ses दुनिया में चलने लिए पढ़ने क्वाहत ब ecc करेंगे बहुत ही ज़रूरी हैं कि हम और हमारे भुच्चक्य और हमारे बच्चिछ प्रफिशंट हों अर्रदिम्यटिक कैस इंने हज़ जरूरी है क्योंकि जैसे जैसे वह आगे बढ़ते जा रहे हैं आप वैसे-वैसे मैट की स्कल्स साइंस की स्किल्स और आपकी रीडिंग राइडिंग स्कल्स का इन्हेंस होना बहुत ही जरूरी है और हम यह बहुत अच्छी तरह जानते हैं ना सिर्फ पाकिस्तान में पूरी दुनिया में इस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और की वाइटल फिनामेना के मोस्टी बच्चे हर प्रोसीडिंग रीड के साथ मैठ और साइंस से दूर हटते जाते हैं और उन्हें मैठ और साइंस बहुत ही ज्यादा चैलेंजिंग लगने लगता है और जितना चैल पर एक लास्टिंग एफेक्ट देता है उनकी रोधमरा जिंदगी की चॉइस पर और डेफिनेटली फ्यूचर की प्रोफेशन के उपर क्या बनना जाते हैं जानते हैं कि मैठ बहुत से सब्जेक्ट का कोर है आपके टेक्नॉलोजी का कोर है कंप्यूटर का कोर है फिसिक्स स्टेंड फॉर साइंस, टी फॉर टेक्नॉलोजी, एफॉर एंजिनियरिंग, एफॉर माथमेटिक्स की इतना इंपॉर्टन चीज़ है जो टास्ट टीचर को दिया गया है कि हमने बच्चों को मैठ और साइंस में फेल होने नहीं देना, उनका कॉन्फिदेंस लूज होने बेंग एज़ टीचर हमारे पास रिस्पॉनसिबिलिटी है कि हम बच्चों की सेल्फ इस्टीम को बरकरार रखें और उनका मैठमेटिकल एप्टीचूड भी बरकरार रखें, कैसे बरकरार रख सकते हैं, उसके अंदर कहानिया बहुत ही एहम हो सकती है, जिसके थूरू माथ की कांसेप्ट सिखा सकते हैं, ऐख रियल कनेक्शन बचों के दर्म्यान और उन कहानियों के दर्मयान डाला जा सकता है, जिससे समझ सकें कि कैसे यह माथ के कोंसेप्ट सिकानी में चल रहे हैं, और हमारी जिन्दगी में भी इसी तरह चलते हैं। उनकी mathematical understanding बेतर हो जाती है. जब बच्चे कहानी के थूँ गेम्स में और problem solving में और puzzles में mathematics की जो concept समझते हैं, तो definitely वो non-threatening होता है और वो ज्यादा polite और बहुत engaging और enjoyful event हो सकता है. Same time, वो जो traditional तरीके थे पढ़ाने के, जिस तरीके से हम पहले math पढ़ाया करते थे या हमने math पढ़ा है, वो तरीके जो है, वो थ्रेटरिंग भी है, जिसकी वज़से बच्चों में anxiety भी develop होती है, उनको फिकर भी होती है, वो घबराते भी है और वो math को सीखने से दूर भागते हैं, या properly assume कर लेते हैं, कि हम math नहीं पढ़ सकते हैं. एडवांटिस क्या है, literature को math के instruction में integrate करने के, पहला advantage यह कि anxiety को कम करता है, और जो आपकी math related anxiety है, classroom की, वो reduce हो जाते हैं, और बच्चे थोड़ा ज्यादा engaging हो जाते हैं, वो बच्चे जो response नहीं करते हैं, अमोमन जवाब नहीं देते हैं, या ideas लेके नहीं आते हैं, वो response करने उन कहानियों में से plot लेते हैं, और उसको कहानी को math से relate करते हैं, ये एक बहुत interesting puzzle और game बंज जाती है, और problem बंज जाता है, जिसे बच्चे solve करते हैं, जब बच्चे math के concept सीख रहे होते हैं, कहानियों में, तो definitely वहाँ एक वाक्या, एक plot, एक context, एक perspective मौजूद होता है, उस perspective में engage होने से ज्यादा बच्चे math की problems को solve करने में अपना time लगाते हैं, दिमाख लगाते हैं और skill develop करते हैं, और उनकी जरह understanding भी definitely बेतर हो जाती है, ना सिर्फ math बेतर होता है, उसके साथ-साथ integrate होती है, reading, writing, speaking, listening skills, सुनते हैं, बाते करते हैं, read out करते हैं, और सोच रहे होत हैं, mathematically भी और language की तुरू भी, so mathematical thinking हम promote करते हैं, how to think mathematically, किस तरीक से student की assessment कर सकते हैं, teacher understanding by reading aloud or asking question, बच्चों को बकाइदा कहानी पढ़के सुनाई जा सकती है, या उनसे सवाल जबाब किये जा सकते हैं, और active participation जो है, बच्चों की problem solving में, narrative कहानी में, बच्चों को कहा जा सकता है, कि वो participate करें, discussion करें, teacher और student जो है, experience को जब share कर रहे होते हैं, तो definitely वो ज्यादा learning, ज्यादा inclusive, ज्यादा बहतर environment बना लेते हैं, जहांके math और literature को खटे पढ़ना आसान भी होता है, enjoyable भी होता है, और relationship building भी होती है